पीबी से दुनिया में आज देखे इस्राइली कब्से वाले वेस्ट बैंक में नहीं थम रही हिंसा गाजा में जारी जंग के बीच इस्राइली कब्से वाले वेस्ट बैंक में भी जारे हिंसा का सिलसला दिखाएंगे इस्राइली सैनिकों की गोली से मारे गए एक फलस्तिनी लड़के की कहानी स्वागत है अब का भीवी से दुनिया में, मैं हू सारी कासिक इस्राइल और हमास जंग में मारे जारे बच्चों के बाद कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हैडलाइन्स राश्ट्रपती व्लाद अमिर पुतन ने कहा, रूस, फिनलेंड और स्वीजन से लगती सीमा पर तैनात करेगा सैनिक और हत्यार यूकरेन पर रूसी हमले के बाद, फिनलेंड और स्वीजन बच चुके हैं, नेटों के सदस्या यूरोपेन पार्लेमेंट ने आर्टिफिशल इंटेलिजन्स के इस्तेमाल को लेकर एक एहम कानून को दी मनसूरी यूरोपेन पार्लेमेंट की अध्धक्ष रॉबर्टा मेट्सोला ने कहा, नए नियमों से टेक इनोवेशन और लोगों के बुनियादी अथिकारों में कायम होगा संतुलन पीजेपी ने लोग सभा चुनाओ के लिए जारी की उमिद्वारों की दूसरे लिस्ट, बहत्तर नामों में केंद्री मंत्री, नितिन गटकरी, अनुराक्ठा कुर्भी शामिल, दोनों अपनी पारंपरिक सीटों से लड़ेंगे चुनाओ, हर्याना के पूर वसीये मनुहर लाल कटर करनाल से और पंक जाम उंडे को बीड से चुनाओ का टिकेट, इनमें से कुछ एहम ख़बरों की चाचार्ज, पीवी से दुनिया में इस्राइल और हमास के भी जारी जंग का असर गाजा के साथ-साथ, इस्राइल के कबजेवाले विस्ट बैंक में भी देखने को मिल रहा है यहां भी ऐसे लोगों की जान जा रही है, जिनका जंग से दूर दूर तक कोई वास्ता ही नहीं है मरने वालों में बच्चे भी शामिल है, आज कवर स्टोरी में ऐसे ही एक फलस्तिनी मासूम की कहानी और गजा में तीन हफ़तों में पहली बार जमीनी रास्ते से मदद पहुँचाई जा रही है स्टराष्ट ने कहा है कि उत्तरी गजा में जरूरत मंदू तक खाने के सामान से भरे आच ट्रक पहुँचाने के लिए जमीन से एक नया रास्ता खुला गया है गजा में मदद पहुँचाने के लिए इसराइल का ये पालिट प्रॉजेक्ट है इस बीच गजा के तड़ पर एक जहाज भी पहुचने वाला है जिस पर 210 राहत समागरी लदी है ये साइप्रस से गजा तक एक नए समुद्री रास्ते से भेजा गया है लेकिन अब तक ये साफ नहीं हो पाया है कि ये राहत समागरी बांटी कैसे जाएगी एक और घजा में अकाल जैसे हालात पैदन ना हो इसके लिए इंतराश्टे दबाव बढ़ रहा है और दूसरी और ये उरोपिय संग के विदेश नीती के प्रमुक का मानना है कि इसराइल गजा में जारी जंग के बीच भूकमरी को एक हत्यार के तरह इस्तमाल कर रहा है ये मानविय संकट कोई प्राकिर्टिक आपदा नहीं है ये कोई बार या भुकम्प नहीं बलकि मानव जनित रास्दी है और जब हम मदद पहुँचाने के लिए वैकलपिक रास्ते तलाशते हैं चाहे वो समंदर से हो या आसमान से हमें याद रखना होता है कि ऐसा इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि मदद पहुचाने का सुभाविक रास्ता यानि सड़कें जान बूज कर बंद कर दी गई हैं और भुकमरी को जंग के हत्यार के तौर पर इस्तिमाल किया जा रहा है यूकरेन में जो हो रहा है जब हम उसकी निंदा करते हैं तो जो गजा में हो रहा है उसकी भी वैसे ही शब्दों में निंदा होनी चाहिए और इस्राइल ने गजा में दाखिल होने वाली मदद पर कड़ी पाबंदिया लगाई है उसके से ना अंदर जा रही हर खेप के जाच करती है इस बीट सेयुक्त राष्ट में फलस्तिनी राजटूत ने बीबीसी को बताया कि सड़क के रास्ते मदद पहुंचाना ही असरदार होगा और उसी से फलस्तिनी लोगों की भूख मिट पाएगी दो बातें कहता हूँ पहली तो ये की सी आईए के निदेशक समयत कई नेता कह रहे हैं कि आप जमीन के जरीए मदद पहुंचाए बिना फलस्तिनीों की भूख की समस्या को हल नहीं कर सकते तो एक तरह से वो क्रॉसिंग को खोलने और बड़े पेमाने पर ट्रकों को आने देने की बात कर रहे हैं दूसरी बात ये है कि युद्विराम हुए बिना ही इतनी मदद पहुंचाएं कि फलस्तिनीों की जरूरतें पूरी हो सकें और घजा में तो हालात खराब है ही इस्राइली कबसे वाले वेस्ट पैंक में भी बीते साल आक्टूबर में संघर्श शुरू होने के बाद हिंसा लगातार बड़ी है स्युक्तराश्टर की मताबिक लड़ाकों की तलाश में इस्राइली सुरक्षाबनों की अभियान के दोरान 416 फलस्तिनी मारे गए है और उस दोरान 15 इसराइलियों की भी जान गई है स्युक्तराश्टर का कहना है कि मारे गए फलस्तिनियों में एक चौथाई बच्चे है तस साल का मार नजार उन्हीं में से एक था जिसके पिछले हफते बुरीन गाउं में गोली लगने से मौत हो गई देखिए बीबी से समाधा था फरगलकीन की एक खास रिपोर्ट जिसके कुछ इससे आपको विचलित कर सकते है वे उसे बहुत पहले से जानते थे उससे भी पहले जब उसे गुसे से भरे इस दोर का प्रतीक बना दिया गया था दस साल के अमार को हमास के जंडे में लपेटा गया है लेकिन वो तो स्कूल जाने वाला लड़का था जो खरीदारी के लिए अपने पिता के साथ निकला था इस्राइली सैनिकों के हाथों उसकी मौत हुई है इसलिए हमास का ये धड़ा उसे शहीद मान रहा है हमास का माक्सवादी लेनिनवादी धड़ा पियलो उसे अपने जंडे में लपेट कर सुपुर्दे खाक करने ले जा रहा है ये एक बच्चे के मारे जाने की कहानी है ना कि एक प्रतीक की चार मार्च को अमार अपने पिता और छोटे भाई के साथ बुरिन से गुजर रहा था तभी इसराइली सैनिकों के एक दस्ते से उनका सामना हुआ उन्हें कोने में इस दुकान के पास रुका गया हम किसी भी परिवार की तरहे घर के लिए राशन खरीदने निकले थे हम कार में थे कि तभी हमारा सामना सैनिकों से हुआ और उन्होंने हमें सीधे निशाने पर ले लिया उस दिन दुपहर से ही इसराइली फॉज बुरिन में थी एक स्थानिय व्यक्ती ने तीन बजे के आसपास ये तस्वीरें खींची थी फॉज का कहना है कि नौजवानों ने उन पर पत्राव किया एक स्थानिय व्यक्ती ने हमें बताया कि मुहमद नजार की मिनी बस साड़े चार से पांच बजे के बीच पहुँची होगी उसके पता और चोटा भाई बैठे थे उन्होंने हम पर सीधे गोली चलाई जिससे आमिर की फॉरन मौत हो गई वो जखमी नहीं हुआ उसने उसी पल दम तोड़ दिया क्योंकि उसे सिर में गोली मारी गई थी बगल में बैठा अमार का चोटा भाई ये सब देख रहा था बीते साल साथ अक्टूबर के बाद से ही वेस्ट बैंक में हिंसा बढ़ी है इसराइली सुरक्षा बलों और सेटलर्स के हाथों चार सो से अधिक फलस्तीन ही मारे गए है सैंगतुराश्ट के मुताबिक उन में से एक चौथाई लोगों की उम्र 10 से 17 साल के बीच थी फलस्तीनियों के हाथों भी 15 इसराइली मारे गए बुरिन लंबे समय से संखर्श के केंदर में रहा है यहूदी सेटलर्स ने इसका फायदा उठाया जो गामों पर हमले करके संपत्ती को तबाह करते रहे और उसके वीडियो बनाते रहे बुरिन में रहने वालों का कहना है कि फौज सेटलर्स का पक्ष लेती है और उन्हें बचाने में नाकाम रही है नजार की माँ इसे खुली आँखों से देखा हुआ बुरा सपना बताती है मैं अपने बच्चों को घर से बाहर नहीं जाने देती हूँ इस डर से कि वो उन्हें मार देंगे मैं उन्हें स्कूल से ले आई थी कि वो मारे ना चाएं मैंने अपने बच्चे को बचाने की जितनी भी कोशिश की वो मुझसे उतना ही दूर चला गया बिसमिल्ले रह्मे रहीम इसराइल और वेस्ट बैंक में मानव अधिकार समूहों का आरोप है इसराइली फौज बच्चों समेत फलस्तीनी जिन्दिगियों की परवाद नहीं करती हाला कि इसराइली फौज इस आरोप को खारज करती है उन्होंने हमसे कहा कि 7 अक्टूबर के बाद चरमपंधी हमले बढ़े हैं वो बच्चों समेत नागरिकों को निशाना नहीं बनाते हैं जब कोई विकल्प नहीं बचता तभी गोलियां चलाई जाती है मानव अधिकारों की पैरवी करने वाले वकीलों का कहना है कि इसराइल अपने सैनेकों को जिम्मेदार नहीं ठहराएगा उन्हें इंटरनाशनल कρι्मिनल कोर्ट से सजा मिलनी चाहिए कोई जबाब देही नहीं है किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया जाएगा उन्हें तो बचाया गया है इसलिए मेरा मानना है कि जबाब देही टे करने वाला कोई अंतराष्टी ये तंतर प्रभावी हो तो मुझे यकीन है कि वो अपना नजरिया बदलेंगे मुझे नहीं लगता कि इससे वो सभी रुख जाएंगे लेकिन उससे कुछ फरक तो पड़ेगा अमार नजार के परिवार को न्याय की उमीद नहीं है इसराइली फौज ने कहा कि वो उन हालात की जाच कर रहे हैं जिनमें आमार की मौत हुई लेकिन यहां लोगों में फिर लड़ने का जस्पा है उन्होंने हमारे यहां कबजा किया हमें मारा यहां शांती का नामों निशान नहीं है वो नाराज हैं और डरे हुए भी एक पूरी पीड़ी फसी हुई है हाल के बरसों में जंग और दूसरे संख़शों में ड्रोन एक एहम चुनौती बन कर उब रहे है ड्रोन से होने वाले हमलों से ने पटने के लिए ब्रिटिन एक नया सिस्टम तियार कर लिया है ये लेजर तकनीक पर गाम करता है मेसाइलों के मुकाबले ये तकनीक बेहत किफायती है और इसे नाम दिया गया है ड्रागन फायर और माना जा रहा है कि आने वाले वक्त में इसे ब्रिटिश नेवी के जंगी जहाजों पर तैनात भी कर दिया जाएगा लेकिन इस सिस्टेम में कुछ कमया भी है देखे बीबी से समध आता जानथन बील की रिपोर्ट लाल सागर में पिछले कुछ दिनों से ये सब हो रहा है ब्रिटिश और अमेरिकी जंगी जहाज सस्ते हूती ड्रोन्स को मार गिरा रहे हैं ताकि व्यापार के लिए एहम इस समुधरी रास्ते को सुरक्षित बनाया जा सके हालांकि इस सब में काफी खर्चा आता है इन मिसालों की लागत लाखों डॉलर होती है लेकिन ये वीडियो है ब्रिटिन के पहले लेजर विपन का इसे स्कॉटलेंड में टेस्ट किया जा रहा है एक शान्त और किफाई की तकनीक इस लेजर बीम को स्पेशल लेंस के जरीए फिल्माया गया क्योंकि आपको सामाने आँखों से ये नजर नहीं आएगी यहां से ही हाई एनरजी लेजर के रणें बाहर निकलती है करीब 10 करोड डॉलर का खर्च आया है लेकिन फिर भी बिटिश मिलिटरी के लिए ये फाइदे का सौधा है इसका फाइदा ये है कि आप अपनी तरफ आ रहे खतरों से निपट सकते हैं और इसके लिए आपको महंगी मिसाईलें इस्तिमाल नहीं करनी होगी और इसके हर शॉर्ट का खर्च करीब 12 डॉलर आता है और लेजर से ये होता है प्रोजेक्टाइल की जगा इनरजी का इस्तिमाल यह हमारे पास कुछ स्टील प्लेट्स हैं जिनकी मोटाई अलग-अलग है और उन्हें हम बलास्ट कर रही हैं इसके जरीए नकेवल स्थेर टागेट्स को निशाना बनाया बलकि उडान भर रहे ड्रोन्स को भी मार गिराया गया ये एक सिक्के जितने चोटे आपजेक्ट्स को एक किलोमिटर दूर से निशाना बना सकता है सबसे एहम चीज है कि कई लोग लेजर की पावर की बात करते हैं लेकिन इस तरह की चीजों को निशाना बनाने के लिए बहुत ज़्यादा पावर की जरूरत नहीं होती इसमें बस लेजर बीम का निशाना सही होना चाहिए फिलहाल इस तकनीक को किसी जंगी जहाज में नहीं लगाया रहा है इस तकनीक पर अभी काम चल रहा है और इसे इस्तेमाल मियाने में कई साल लग सकते हैं लेकिन दूसरे पारंपरिक हत्यारों के मकाबले लेजर पावर जरूरत के हिसाब से बढ़ाई या घटाई जा सकती है चाहे टार्गेट को नश्ट करना हो या फिर उसे बाधित करना लेकिन इसकी अपनी सीमाई भी है इसे आप तभी इस्तेमाल कर पाएंगे जब आपका टार्गेट नश्टी हो क्योंकि जिसे आप निशाना बनाना चाहते हैं उस अबजेक्ट दिखना जरूरी है हलाकि इसका फाइदा ये है कि आप इसे लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको इसके लिए कोई स्टॉक कर गे नहीं रखना होगा इस तरह के हथियार भविश्य की जंग में एहम हो सकते हैं स्टार वार्स फिल्म की तरह नहीं लेकिन एक तरह से विज्यान की कल्पना हकीकत में बदलती दिख रही है और अब बात अमेरिका के जहां मौझूदा राष्टपती जो बाइडन और पूर्व राष्टपती डॉनल्ड ट्रम्प ने अपनी अपनी पार्टियों के तरफ से राष्टपती पत के लिए उम्मीदवारी पक्की कर ली है अमेरिका में 70 साल बाद ऐसा हो रहा है जब दो दावेदार राष्टपती चुनाओं में लगातार दूसरी बार एक दूसरे के आमने सामने है प्राइमरी चुनाओं में डेमोकरिट डेलिगेट्स का परियाप्त समर्थन हासल करने के बाद अमेरिकी राष्टपती जो बाइडन ने वोटर्स का शुक्रिया अदा किया हलांके उनका जेमोकरिटिक पार्टी का उम्मीदवार बनना पहले से तैमाना जा रहा था दूसरे और डॉनल्ड ट्रम्प भी कई राज्जों के प्राइमरी चुनाओं में बढ़ध मिलने के बाद अपनी पार्टी से उम्मीदवारी हासल कर चुके हैं और इसी वज़े से शायद अमेरिका के लोगों में चुनाओं को लेकर जादा उत्साह नहीं देखा जा रहा है अमेरिकी राज़नी तिक मामलों की जानकार लॉरी लॉयर्ड का बाइडन ट्रम्प के बीच मुकाबले को लेकर ये कहना है दोनों उम्मिदवारों के लिए ये केमपेन अलग रहेगा ट्रम्प वैसे तो बाइडन से केवल साड़े तीन साल छोटे हैं लेकिन वो बाइडन से जादा सक्रिया देखते हैं जनता ट्रम्प को जादा फिट मानती है जबकि दोनों की उम्मर में जादा अंतर नहीं है लेकिन ये देखना दिल्चस्प होगा कि बाइडन इस कठिन चुनावी केमपेन में किस तरह शामिल होते हैं बर्ट फ्लू अब सुदूर धुरुवी इलाकों में भी रहने वाले पैंगुइन्स को चपेट में ले रहा है कई सी बर्ट और जानवरों तक को ये फ्लू हो रहा है और अब इसका असर सब अंटाक्ट के लाके में भी दिखने लगा है अब तो गेंटू और किंग पैंगुइन्स तक इनकी चपेट में आने लगे है इनने लेकर क्यों फिक्र बढ़ रही है देखे बीबीसी साइंस एडिटर रिबेका मॉरेल के रिपोर्ट ये बड़ी दूर से आए हैं दक्षनी जॉर्जिया के इस द्वीब पर वो अपना घर बनाने और अपने बच्चों को पालने के लिए आए हैं गेंटू पेंग्विन्स यहां वाइल्ड लाइफ का एहम हिस्सा है लेकिन अब यहां बर्ड फ्लू फैल रहा है और पांच गेंटू पेंग्विन्स फ्लू पॉजिटिव पाए गए हैं किंग पैंगुइन्स की एक कॉलोनी में भी पांच और पैंगुइन्स भी पॉजिटिव पाए गए हैं। अंताक्टिक के इस हिस्से में पहली बार पैंगुइन्स में ये जानलेवा वाइरस मिला है। दक्षणी जॉर्जिया के इस खुबसूरत भी पर कई तरह के जीवजन्तू पाए जाते हैं जो दुनिया के लिए बेहद एहम हैं। ऐसे में अगर यहां पर बर्ड फ्लू से मौते होती हैं तो ये फिक्र बढ़ाने वाली बात होगी। विज्ञानिकों का मानना है कि पेट्रल और सक्यूर्स पक्षियों की वजह से दक्षणी अमेरिका से ये बर्ड फ्लू यहां तक पहुँचा और यहां से ये पक्षी अंटाक्टिका की और जाते हैं। और फिर वाइरस को लेकर इस सफेज जंगल में एम्परर पैंगुइन को संक्रमित कर सकते हैं जो पहले से ही बदलते पर्यावरन की मार झेल रही हैं और कम होती बर्फ का नुकसान भी। हाला कि अभी भी साफ नहीं है कि ये वाइरस यहां कैसे फैला। पैंगुइन्स एक कॉलनी बना कर एक दूसरे के आसपास ही रहते हैं। इसलिए मुम्किन है वाइरस भी एक से दूसरे में फैल जाए। हाला कि हमें ये नहीं पता कि अलग-अलग पैंगुइन की प्रजातियों में ये वाइरस क्या आसानी से फैल सकता है। बर्ट फ्लू की वज़े से दुनिया भर में परिंदों पर असर पड़ा है। यूके में भी हजारों पक्षीज की चपेट में आए हैं। ये स्तंधारी पशुओं में भी फैल रहा है। अब सवाल ये भी है कि क्या ये दक्षनी धुब के इलाके में भी फैलेगा। फिलहाल तो इनका असर पैंगुइन की कॉलॉनियों पर ही दिख रहा है। जिस पर वेग्यानिकों की नजर है। और थाइलिंड में मनाया जा रहा है नाश्टनल अलेफेंटे। यहां के प्राचीन शहर आयुथ्या में लगभग सत्तर हाथियों को भूच में खिलाए गए फन और सबस्यां। थाइलिंड में लोगों के लिए हाथियों का बड़ा महत्तु है। यहां की सैंक्चुरिज में लगभग 3,800 हाथी हैं। साल 1999 से वहां नाश्टनल अलेफेंट डे मनाने की शुरुवात हुई थी। और अमेरिका में इस तरह हुआ घोड़े का रेस्क्यो। कैलिफॉर्णिया में दस साल का यह घोड़ा गड़े में गिरा इसे बचाया गया। और आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं at BBC सारे के अपर, BBC दुनिया में फिलहा देता है।